हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपकी अपनी ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं लखनऊ और पंजाब के बीच में जो मैच खेला जाएगा इसके बारे में। इस वीडियो में जानेंगे जब दोनों टीमों के बीच में मुकाबला होता है तो कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो बेहतरीन परफॉर्मेंस करते हैं, जब ये दोनों टीम के प्लेयर्स इस ग्राउंड पे खेलते हैं तो कौन से प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है। ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाले हैं जिससे आपको अपनी टीम बनाने में काफ़ी मदद मिलेगा। चाहे आप स्मॉल लीग खेलते हो या ग्रैंड लीग, आपको बहुत मदद मिलेगा। बस आपको ये पूरा वीडियो देखना है विदाउट स्किप किए। और इस वीडियो के बाद कोई फर्दर अपडेट आता है ना, आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसी न्यूज़ जो आपकी फैंटेसी टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा, तो सारी चीज़ें हम आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करते हैं बिल्कुल फ्री में। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक दे दिया है, जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। अब दोस्तों जो ये मैच है वो खेला जाएगा लखनऊ के स्टेडियम पर, लेकिन दोस्तों उससे पहले ये कुछ हमारे भाई लोग हैं, मतलब आपके जैसे ही हैं, और इन्होंने देखो कितनी अच्छी विनिंग्स की है। एमएसआर भाई हैं, इन्होंने देखो दो करोड़ वाली लीग में बारह सौ अट्ठानवे रैंक। शुभम भाई ने तो मतलब गजब कर दिया। आप देखो अट्ठारह करोड़ वाली लीग में इनकी मैक्सिमम टीम्स ने अंडर वन थाउजेंड रैंक लेके आया। यहाँ पे तो छियासठ जीएल मिस हो गई, छियासठ रैंक के कितने ज्यादा मेंबर्स है, लाखों मेंबर्स हैं, फिर भी इनका रैंक देखो मोस्ट ऑफ द टीम्स का अंडर वन थाउजेंड है। तो ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि आप लोग कब तक दूसरों पर डिपेंड रहोगे। आपको वीडियो में बेहतरीन से बेहतरीन इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है, आप बेहतरीन से बेहतरीन टीम बना सकते हैं, ये प्रूफ है आपके सामने। तो जस्ट यही बताने की कोशिश कर रहा हूं मैं कि आप भी अच्छा कर सकते हैं, बस पूरा वीडियो देखो, अकॉर्डिंगली अपनी टीम बनाओ, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन टीम बनाओ, तुक्केबाजी पे टीम मत बनाओ। आपको वीडियो से समझना है प्लेयर का प्लेइंग नेचर क्या है, तो पिच के अकॉर्डिंग कौन से प्लेयर का कैसा सिलेक्शन रह सकता है, उसके अकॉर्डिंग अपनी टीम बनाओ एंड आप भी अच्छा कर पाओगे। एक दिन में नहीं, दो दिन में नहीं, लेकिन हाँ हफ्ते भर में आप भी अपना इंप्रूवमेंट देखेंगे। तो ये चीज़ें प्लीज़ ध्यान दिया करो, लोग अच्छा कर रहे हैं, आप क्यों पीछे हो, कब तक दूसरों की टीम कॉपी करोगे, ठीक है, तो ध्यान दो। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं पिच रिपोर्ट की। ट्रेडिशनली ये विकेट ना दो तरीके से बिहेव करता है। एक टाइप में एक टाइप में काफी ज्यादा स्लो हो जाता है, स्लोनेस आ जाती है, विकेट में ड्राइनेस रहता है, और एक टाइप में थोड़ा बैटिंग फ्रेंडली रहता है, थोड़ा पेसर्स को मदद देता है। जब ड्राइनेस रहता है ना तो स्पिनर्स को मदद देता है। तो दो तरीके से ये पिच बिहेव करती है। ओवरऑल एक सौ साठ का एवरेज स्कोर स्कोर है डोमेस्टिक इंटरनेशनली। डोमेस्टिकली एक मैच खेला गया, एक सौ तिरानवे बने थे आ, उसमें। और अगर हम बात करें जो लास्ट दो मैच खेले गए तो वन फिफ्टी सेवन का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, वन थर्टी फाइव का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, स्पिनर्स ने बारह तो पेसर्स ने पंद्रह। यहाँ से आपको न्यूट्रल समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे पहले मैच में ना जो पिच थोड़ी डिफरेंट थी, तो यहाँ पर क्या हुआ था कि रन्स बने थे, सेकंड इनिंग में रन्स नहीं बने और स्पिनर्स ने चार, पेसर्स नहीं करा। लास्ट मैच में ना आपने सुना होगा जब एसआरएच वाला मैच था तो वहां पे मार्करम ने साफ कहा था कि wicket dryness, wicket drier side पे दिख रहा है, तो वहां पे स्पिनर्स को अच्छा मदद मिल रहा था और स्कोरिंग भी कम हुआ। तो ये दो डिफरेंट तरीके की विकेट यहाँ पे यूज हुई थी, ठीक है। ये वाले में आप कह सकते हो ऑलमोस्ट न्यूट्रल विकेट था, ये वाला थोड़ा ड्राई था, थोड़ा स्पिनर्स को मदद देता, थोड़ा स्कोरिंग करना मुश्किल होता है ये वाले विकेट पे। तो कैसा विकेट यूज हो रहा है ये कहना अभी बहुत मुश्किल है। आफ्टर टॉस पता चल जाएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, क्योंकि ऑफिशियल पिच रिपोर्ट आ जाता है। तो उसके अकॉर्डिंग अभी जो हम एनालिसिस करेंगे ना, ऐसा एनालिसिस करेंगे कि कौन से प्लेयर का क्या प्लेइंग नेचर है, कौन सा प्लेयर स्पिन को अच्छा खेलता है, कौन सा प्लेयर पेस को अच्छा खेलता है, तो उसके अकॉर्डिंग ना चाहे पिच कैसी भी हो आप अपनी टीम सेलेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो उस तरीके से एनालिसिस रहेगा। तो ध्यान देना, दो तरीके की पिच नेचर रहता है यहाँ पे, अब किस तरीके का यूज होगा वो तो टॉस के बाद ही पता चल पाएगा, मैं आपको बता दूंगा। एक अगर इन शॉर्ट बताऊं तो एक overall balanced wicket, slight advantage for batters, और एक ओवरऑल थोड़ा स्कोरिंग करना मजबूत हो, थोड़ा मुश्किल होता है और स्पिनर्स को थोड़ा मदद मिलता है, ड्राई ड्रायर साइड पर रहता है तो, ठीक है। अगर मैं बात करूँ ना तो देखो वैसे पांच मैचेस इस टूर्नामेंट से पहले देखो यहाँ पे ठीक ठाक हुआ स्कोरिंग, यहाँ पे थोड़ा लो स्कोरिंग हुआ, यहाँ पे भी ठीक ठाक स्कोरिंग हुआ, यहाँ पे भी ठीक ठाक स्कोरिंग हुआ, बट ये जो इंडिया वाला मैच है ये भी स्लो विकेट पे खेला गया था, यहाँ पे भी स्पिनर्स ने अच्छा किया था और लो स्कोरिंग हुआ था। तो ये चीजें मैं आपको वही बता रहा हूँ कि पिच यहाँ पे दो तरीके की होती है, अब वो कौन सा यूज होगा वो तो देखने के बाद ही पता चलेगा आफ्टर टॉस, ठीक है। मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा, पिच रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके अकॉर्डिंग ही टीम सेलेक्ट कर पाएंगे। Lucknow versus PBKS head to head एक मुकाबला खेला गया, लखनऊ ने जीता हुआ है। दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल आप देख सकते हो। लखनऊ की टीम ने चार में से तीन जीते हैं, पंजाब की टीम ने चार में से दो जीते हैं और दो हारे हैं, ठीक है। और इतना कोई मैचअप है नहीं। हाँ, यहाँ पे तीन लेफ्ट हैंडर है, तो यहाँ पे ऑफ स्पिनर है Matt Short, Shahrukh Khan, but Shahrukh Khan bowling कर नहीं रहे, एक ओवर लास्ट मैच में मैट शॉर्ट ने डाला था। यहाँ पे भी तीन लेफ्ट हैंडर है, सैम करन और धवन और राजपक्षे। तो यहाँ पे जो off spinner Deepak Hooda, if अगर स्पिनर फ्रेंडली विकेट यूज हुआ तो ये बॉलिंग कर सकते हैं। तो ये कुछ मैचअप्स थे। बाकी लखनऊ की प्लेइंग इलेवन की बात करें, जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है, पता नहीं ये लोग क्विंटन डिकॉक को क्यों नहीं खिला रहे हैं, खेल सकते हैं तो स्टोइनिस और मायर्स की जगह पे किसी के भी जगह पे खेल सकते हैं। Important player Kyle Mayers, KL Rahul, Deepak Hooda, Nicholas Pooran, Mark Wood, Bishnoi, Avesh Khan. Performance की बात करें तो केएल राहुल का परफॉर्मेंस उतना अच्छा तो नहीं आया। बात करें काइल मेयर्स का तो स्टार्टिंग में अच्छा आया था, बात दो मैच में कुछ खराब खास किया नहीं है, इन्होंने डिसेंट परफॉर्मेंस किया हुआ है। और उसके बाद मार्क वुड, रवि बिश्नोई और आवेश खान ने ठीक ठाक किया है, स्पिनी ट्रैक रहा था, अमित मिश्रा ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है। अब देखो लास्ट मैच में स्टोइनिस ने अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है। अब एक चीज थोड़ा ध्यान देना, बॉलिंग डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा। देखो वैसे तो इनकी टीम में ना आवेश खान, बिश्नोई, मार्क वुड ये हर एक सिचुएशन में अच्छे खासे ओवर डालते हैं। अगर आवेश खान महंगे साबित होते तो एक ओवर इनका कर सकता है। अगर स्पिनी ट्रैक रहा तो अमित मिश्रा भी ठीक ठाक ओवर डालेंगे, अदरवाइज ये हो सकता है कि बाहर चले जाए प्लेइंग इलेवन से, अगर स्पिन के लिए कुछ खास रहा नहीं तो, ठीक है। उनादकट के ओवर शेयर होंगे, कोई से भी सिचुएशन में ये ओवर शेयर ही करते हैं और रोज आते हैं कुणाल पांड्या के खाते में। अब अगर स्पिनी ट्रैक रहा ना तो यहाँ पे दीपक हुडा क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर्स है तो ये भी आपको एक आध ओवर डालते हुए दिख सकते हैं if needed, ठीक है। अगर स्पिनी ट्रैक रहा तो ये थोड़े कम ही ओवर डालेंगे। वैसे कुणाल पांड्या ठीक ठाक ओवर डाल सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। और उनादकट के ओवर शेयर हो सकते हैं। और अमित मिश्रा जो मैंने आपको बताया, अगर स्पिनी ट्रैक रहा तो ये भी ठीक ठाक ओवर डालेंगे, अदरवाइज ये बाहर भी जा सकते हैं प्लेइंग इलेवन से। तो इस तरीके से इनका बॉलिंग डिस्ट्रीब्यूशन होगा। जो इनके तीन मेन बॉलर जो मोस्टली अच्छे खासे ओवर डालते हैं वो मार्क वुड है।
मार्क वुड, बिश्नोई और आवेश खान। बाकी इनके पावर प्ले के बॉलर आवेश खान, उनादकट, क्रुणाल पांड्या डेथ में आवेश खान और मार्क वुड दिखेंगे। उनादकट आ सकते हैं बट चांसेस बहुत कम रहते हैं इनके, ठीक है। उसके बाद ये बॉलिंग मैंने आपको बताई दिया कौन कितने ओवर डालता है। काइल मेयर्स कभी कभार बॉलिंग डालते, कभी कभार तो डालते भी नहीं है, एक ही ओवर डालते डालते। तो बाकी इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। If Quinton de Kock खेलते हैं 304 मैच की दो सौ पंचानवे इनिंग में अट्ठासी सौ नवासी रन है, तैंतीस का एवरेज है। इस प्रकार से यहाँ से निकोलस पूरन, दीपक हुडा, मनन वोरा, करण शर्मा, इनका रिकॉर्ड अच्छा है। यहाँ से आप देखेंगे Stoinis, Daniel Sams, Krunal Pandya, Romario Shepherd, ये रिकॉर्ड ना इस टूर्नामेंट से पहले के हैं, तो ये जो रिसेंट फॉर्म आपको दिख रहा है ये इस टूर्नामेंट से पहले का है। जो इस टूर्नामेंट का रिसेंट फॉर्म है वो मैंने अभी आपको दिखा दिया है, तो कंफ्यूज ना होना। इसके अलावा ये इनके बॉलिंग सेक्शन का रिकॉर्ड है, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हो। आवेश खान, मार्क वुड, रवि बिश्नोई, नवीन उल हक, जयदेव उनादकट, इन सब का रिकॉर्ड अच्छा है। यहाँ से आप इनके बॉलिंग रिकॉर्ड देखते हुए चल सकते हैं, यहाँ से रिसेंट फॉर्म है, ठीक है। अब अगर अभी तक आपने विजन इलेवन पे साइन अप नहीं किया तो फटाफट कर लो, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने मिलेगा गिव अवे। आज तो एक लाख का गिव अवे, इस मैच में भी पचास हज़ार का गिव अवे और शाम वाले मैच में भी पचास, मतलब दोपहर वाले मैच में भी पचास हज़ार का गिव अवे देखने मिला होगा। तो कुल मिला के एक लाख का give away, daily free give away आता है। फ्री गिव अवे में पार्टिसिपेट करो, पैसे कमाओ और उसको इंस्टेंट विड्रॉल करो। अगर आप यहाँ पे डिपॉजिट करके खेलना चाहते हैं ना तो वो भी बेस्ट है, क्योंकि लोवेस्ट एंट्री फीस है। इवन आप कोई भी लीग खेलो, आप लीडर बोर्ड के कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर पाओगे ईजिली, ठीक है। इसमें कुछ स्पेसिफिक कॉन्टेस्ट ज्वाइन नहीं करना है, बस आपको यहाँ प्ले करना है, चाहे स्मॉल लीग चाहे ग्रैंड लीग, आपके जो पॉइंट्स है वो काउंट होंगे। एंड यहाँ पे आप टाटा हैरियर, महिंद्रा एसयूवी और भी प्राइसेस लिस्टेड है, एक्साइटिंग प्राइसेस जो आपको मिल सकते हैं। तो क्यों देर कर रहे हो, जाओ साइन अप करो। आप खुद कंपेरिजन करके देखो, एंट्री फीस बहुत कम आपको लगेगा यहाँ पे, और लॉन्ग टर्म तक देखेंगे तो बहुत बचत होगा, ठीक है। आप डिपॉजिट करके खेलने वाले हैं तो फर्स्ट डिपॉजिट ऑफर भी है यहाँ पे 399 से लेकर फोर ट्रिपल नाइन के बीच में कोई भी अमाउंट डिपॉजिट करो, ये कोड यूज करते हुए तो हंड्रेड परसेंट का कैश बोनस मिलेगा, जो कि स्मॉल लीग्स में कुछ एक लीग ऐसी बनाई गई है जिसमें पाँच से दस परसेंट तक बोनस यूज होता है। तो बोनस आपका इजीली यूटिलाइज हो जाएगा, बोनस व्यर्थ नहीं जाएगा। तो जल्दी से जाओ, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, साइन अप कर लो फटाफट। अब दोस्त हम बात करेंगे पंजाब की प्लेइंग इलेवन। इनकी टीम भी लिविंगस्टोन को नहीं खिलाई थी लास्ट मैच में, अब पता नहीं क्यों नहीं खिलाई थी। अगर खेल सकते हैं तो राजपक्षे या शॉर्ट की जगह पे खेलेंगे मोस्ट प्रोबेबली। अब जिसके जगह पे भी खेले ये तो टीम के ऊपर डिपेंड करता है। अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की तो Shikhar Dhawan, Matt Short, Sam Curran और अर्शदीप सिंह, इवन रबाडा, मैं इनको भूल गया, रबाडा भी इंपॉर्टेंट प्लेयर की लिस्ट में। ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। रिसेंट फॉर्म लास्ट दो मैच से प्रभ सिमरन सिंह जीरो जीरो पे गए हैं, धवन ने अच्छा किया हुआ है। उसके बाद मैट शॉर्ट ने लास्ट मैच में अच्छा किया, सैम करन ने अच्छा डिसेंट परफॉर्मेंस किया हुआ है, उसके बाद अर्शदीप ने अच्छे किया हुआ है, विकेट लेस बहुत कम गए। तो ये इनकी टीम के परफॉर्मेंस है जो इनकी टीम के मेन बॉलर्स हैं। देखो अर्शदीप हो गए, रबाडा हो गए, सैम करन हो गए, और हाँ ये आपको अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे, यानी बारह ओवर। बाकी बचा ऋषि धवन, हरप्रीत बरार, इसके बाद इनके पास मैथ शॉट का भी ऑप्शन है, अगर स्पिनी ट्रैक रहा, सामने लेफ्ट हैंडर है, ये भी कुछ ओवर डाल सकते हैं। और एक चीज़ है, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे ये लोग ऋषि धवन की जगह पे राहुल चहर को लेके आएंगे तो राहुल चहर मेन बॉलर हो जाएंगे, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ एक बार, यहाँ से आपको समझ आ जाएगा। जो इनके मेन बॉलर है जो चार चार ओवर डालेंगे, Sam Curran, Rabada, Arshdeep, Rahul Chahar, most probably ये चार चार ओवर डालेंगे। बाकी के जो बॉलर है वो आपस में शेयर करेंगे अकॉर्डिंग टू सिचुएशन की जिसकी जरूरत होगी वो, ठीक है। पावर प्ले के bowler Arshdeep Singh, Rabada, Harpreet Brar, death में अर्शदीप सिंह, रबाडा, सैम करन, ये तीनों आपको डेथ में दिखेंगे। उसके अलावा इनके प्ले, बेंच प्लेयर्स हैं ये कुछ, यहाँ पे आप इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हो। हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा, जो अच्छा स्टैट्स सकता है उसको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखना क्योंकि आगे आपको ये चीज़ काम देंगी। जब हम टीम बनाएंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा इजीली, अगर इस प्लेयर का स्टैट्स अच्छा है आपको लेना ही नहीं लेना, तो इजीली और चीज़ें समझ में आ, आ पाएंगी। अगर लिविंगस्टोन खेलते हैं ना तो इनका स्टैट्स देखते चलना, उनतीस का एवरेज है, छियासी विकेट है, ठीक है। Arshdeep Singh, Kagiso Rabada, Nathan Ellis, Rahul Chahar, यहाँ से इनका रिकॉर्ड अच्छा है, तो ये चीज़ें मेंशन कर दी है मैंने। इसके अलावा आप हेड टू हेड स्टैट्स देखते हैं। देखो लखनऊ की तरफ से ना क्विंटन डिकॉक अगर खेलते हैं सैंतीस का एवरेज है, स्टोइनिस पचपन का एवरेज है, के एल राहुल ट्वेंटी नाइन का एवरेज है, पूरन चालीस का एवरेज है। वहीं अगर हम पंजाब की तरफ से बात करें तो ऋषि धवन इक्कीस का एवरेज है, लियाम लिविंगस्टन अट्ठारह का एवरेज है। अगर हम बात करें लखनऊ की तरफ से बॉलिंग से तो अमित मिश्रा बीस मैच में बाईस, अगर स्पिनी ट्रैक रहा ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद जयदेव उनादकट यहाँ पे बारह मैच में सात, कुणाल पांड्या बारह मैच में सात, के गौतम तीन मैच में चार, इस प्रकार से रबाडा एक मैच में चार, राहुल चहर एक मैच में दो। रबाडा ने इस टीम के अगेंस्ट एक मैच में चार विकेट लिए, ध्यान रखना। लखनऊ की तरफ से अगर हम बात करें काइल मेयर्स, ये वेन्यू रिकॉर्ड है, यानी इस ग्राउंड पे जब ये दोनों टीम के प्लेयर्स खेलते हैं तो किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है। हम बात करें मेयर्स की, 43 का एवरेज है, कुणाल पांड्या ट्वेंटी फाइव का एवरेज है, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। धवन का यहाँ पे वन मैच में 43 का एवरेज है इंटरनेशनली। अगर हम बात करें बॉलिंग से तो मार्क वुड एक मैच में पांच विकेट है, कुणाल पांड्या दो मैच में तीन, रवि बिश्नोई दो मैच में तीन, नवीन उल हक खेल नहीं रहे, तीन मैच में पांच विकेट है। बाकी यहाँ से अर्शदीप सिंह का एक मैच में दो विकेट है इंटरनेशनली। अब हम थोड़ा बात कर लेते हैं प्लेयर बैटल का। हालांकि इस मैच में ना आपको प्लेयर बैटल से कुछ खास कंक्लूजन दिखेगा नहीं। देखो मेयर्स ने ज्यादा गेंदें खेली नहीं है, अर्शदीप की गेंदें खेली है बट रन बनाए, एक बार विकेट दिया। सिकंदर रजा की एक गेंदों में एक बार आउट हुए और जनरल सी बात है स्पिन के सामने स्ट्रगल करते हैं। क्विंटन डिकॉक अर्शदीप से बारह गेंदों में दो बार आउट हुए, बाकी सबके सामने ठीक ठाक खेला। हालांकि सैम करन को भी इन्होंने थोड़ा धीमा खेला हुआ है, बाकी ज्यादा गेंदें यहाँ पे किसी की खेली नहीं है। के राहुल की बात करें, इन्होंने सैम करन की सत्रह में बीस, अर्शदीप की पांच गेंद डॉट खेली है, नेथन एलिस की चार गेंदों में पांच, राहुल चहर की पैंतीस गेंदों में छत्तीस रन बनाए, सबको ठीक ठाक खेला हुआ है। दीपक हुडा, कुणाल पांड्या ने भी ज्यादा गेंदें खेली नहीं है तो हम जज कर नहीं पाएंगे। स्टोइनिस की बात करें, इन्होंने भी ज्यादा गेंदें किसी की खेली नहीं है। नेथन एलिस की तैंतीस गेंदें खेली है जिसमें इन्होंने चौवन रन बनाए हुए हैं और राहुल चहर की चौदह गेंदों में तैंतीस रन बनाए, एक बार आउट हुए हैं। वहीं निकोलस पूरन की बात करें तो नेथन एलिस को नौ गेंदों में दो बार विकेट दिया, बाकी किसी की ज्यादा गेंदें खेली नहीं है। अगर हम बात करें PBKS batsman versus Lucknow bowlers, तो यहाँ पे देखो अमित मिश्रा की छह गेंदों में सोलह रन बनाए प्रभसिमरन सिंह ने। शिखर धवन की बात करें, अमित मिश्रा की बत्तीस गेंदों में तीन बार आउट हुए हैं, बाकी सबके सामने ठीक खेला हुआ, उनादकट को खूब धोया है। कुणाल पांड्या को विकेट नहीं दिया है, रवि बिश्नोई को भी रन बनाया है। जितेश शर्मा ने ज्यादा गेंदें खेली नहीं है किसी की, उनादकट की ग्यारह गेंदों में अट्ठाईस रन बनाया है।
बाकी लिविंगस्टोन ने बिश्नोई की सात गेंदों में पंद्रह बनाया है, कुणाल पांड्या को थोड़ा धीमा खेला है। अगर हम बात करें सैम करन तो इन्होंने ज़्यादा गेंदें खेली नहीं, आवेश खान की ग्यारह गेंदों में उन्नीस। राजपक्षे की बात करें तो इन्होंने कुणाल पांड्या की चार गेंदों में एक बार विकेट दिया अपना, बाकी किसी के सामने ज़्यादा खेला।
यहाँ से हम कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करेंगे। एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देना है, यहाँ पे हम प्लेयर का प्लेइंग नेचर भी डिस्कस करेंगे, यानी कि अगर पिच रिपोर्ट कैसी भी आती है ना तो आप अकॉर्डिंगली प्लेयर को एडजस्ट कर पाएँ अपनी टीम में, उस तरीके से एनालिसिस करेंगे, तो प्लीज़ ध्यान देना। देखो क्विंटन डिकॉक अगर खेलेंगे तो मस्ट है पिक, और अगर ये विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं तो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज, तब कप्तानी वाइस कप्तानी के भी अच्छे मटेरियल। और एक चीज़, थोड़ा सा ये ऑफ स्पिन के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, बट ओवरऑल अच्छे पिक रहेंगे अगर विकेट कीपिंग भी करेंगे तो, क्योंकि most of the time scoring करके जाते हैं। अब एक चीज़ है, अगर निकोलस पूरन को आपको छोड़ना है तो अगर क्विंटन डिकॉक खेल रहे हैं और विकेट कीपिंग कर रहे हैं और इनकी टीम चेज कर रही है, तब आप इनको छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। But Nicholas Pooran overall good form में एनी टाइम प्रमोट प्रमोट भी हो सकते हैं। तो फर्स्ट बल्लेबाजी में अगर विकेट कीपिंग भी नहीं कर रहे हैं ना तो आप इनको लेके जा सकते हो, ठीक है। मैं आपको बता दूंगा कि आप दोनों को लेना चाहो तो किस प्लेयर की जगह पे ले सकते हो, अभी आगे बता दूंगा, ठीक है। बट अभी मैंने आपको बता दिया कि कब आप निकोलस पूरन को ड्रॉप करने का रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो, ये चीज़ भी ध्यान देना। Jitesh Sharma overall good player है, बट अभी इस टूर्नामेंट में ना इनको स्टार्ट तो अच्छा मिला है, बट ओवरऑल उसको एसेलरेट नहीं कर पाए पारी को, तो वहाँ पे एक दिक्कत आता है। अदरवाइज इनके पास एबिलिटी एबिलिटी तो है कि बड़ी पारी खेल सकते हैं, बट अभी तक नहीं कर पाए और अब पाँचवें नंबर पे चले गए क्योंकि अब इनकी टीम राजपक्षे और मैथ्यू शॉर्ट दोनों को खिला रही है, बट अभी के लिए मैंने लिया नहीं है। बट आप मिनी जीएल वगैरह में ट्राई कर सकते हो। पी सिंह हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, स्टार्टिंग के दो मैच में अच्छा किया, उसके बाद दो मैच में शून्य शून्य पे गए हैं, तो भरोसा नहीं है, लेकिन पावर प्ले को कभी भी मैक्सिमाइज कर सकते हैं। इनको ना लेना और लेना दोनों में रिस्क है, तो ये आप पे छोड़ता हूँ मैं, आपको लेना या नहीं लेना है। उसके बाद धवन मस्ट पिक रहेंगे, मोस्ट ऑफ the time अच्छा स्कोरिंग करते हैं। के एल राहुल भी अच्छा, अभी थोड़ा फॉर्म तो गड़बड़ है, लेकिन ओवरऑल अच्छे प्लेयर रहेंगे और आप इनसे उम्मीद कर सकते हैं, बैक कर सकते हैं क्योंकि क्वालिटी प्लेयर हैं। इन दोनों को लिया। बाकी उसके बाद नीचे देखो राजपक्षे, ये भी हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, तो इन पे भरोसा करना थोड़ा मुश्किल होता है, हालांकि बैटिंग विकेट पे अच्छा खेल लेते हैं। दीपक हुड्डा, अगर इनकी टीम ने फिर से स्लो विकेट मतलब पे मैच, अगर फिर से स्लो विकेट पे मैच हुआ और सामने लेफ्ट हैंडर्स हैं तो हो सकता है इनकी टीम इनको यूज़ कर ले एक आध ओवर, प्लस बल्लेबाजी भी है वन डाउन, अगर क्विंटन डिकॉक नहीं खेलते हैं तो। तो एक अच्छे पिक रहेंगे, अच्छे नहीं थोड़ा रिस्क ले सकते हो आप, क्योंकि बॉलिंग का श्योरिटी तो नहीं रहेगा, चांसेस रहेंगे बस, ठीक है। और बैटिंग से फॉर्म में नहीं है तो रिस्क रहेगा, क्योंकि हो सकता है उतने पॉइंट्स ना दे मौका मिलने के बाद भी, बट अगर ये यूज़फुल अच्छे तरीके से किए गए, यूज़ किए गए ना, तो ये हमारे लिए अच्छे साबित हो सकते हैं। तो रिस्क ले सकते हो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन दीपक हुडा पर। बाकी नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। अब जहाँ पे आपको तीन बल्लेबाज लेके जाना है ना, मैं उसकी भी टीम आपको दिखा दूंगा कि हमने किसको लिया है, ठीक है। तो एट the and मैं आपको प्रीव्यू दिखा दूंगा। अब वैसे तो दीपक हुडा और राजपक्षे में से ही किसी को लेना है, मैंने सिचुएशन बताया हुआ है।
लियाम लिविंगस्टोन अगर खेलेंगे तो मैच शॉट की जगह पे खेलेंगे, तब हम इनको जरूर लेके जाएंगे, ठीक है। अभी नहीं खेल रहे। स्टोइनिस ने लास्ट मैच में अच्छी पारी खेली, बट देखो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन इनको प्रमोट किया जाता है, डिमोट किया जाता है। बट अगर स्लो विकेट रहा तो मैं पक्का इनको नहीं लेने वाला हूँ, क्योंकि बॉलिंग का अब वो बैक इनके पास हट गया है कि बॉलिंग डाल रहे हैं, और इससे पहले परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था, बट लास्ट मैच में अच्छा किया क्योंकि वो बल्लेबाजी के लिए विकेट भी अच्छा था। बट अगर यहाँ पे स्लो विकेट रहा ना तो मैं इनको शायद ना लूँ, लेकिन अगर बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट रहा तो आप लेके जा सकते हो, प्रमोट हो सकते हैं एनी टाइम। सैम करन देखो डिसेंट ऑलराउंडर है, तीन से चार ओवर गेंदबाजी, कभी कभी डेथ में भी फर्स्ट इनिंग में खासकर, और इवन बल्ले से रन भी बना सकते हैं। तो मस्ट पिक रहेंगे। कुणाल पांड्या अगर स्लोएस्ट नेचर का विकेट रहा तो मस्ट पिक रहेंगे और टू डाउन बैटिंग भी कर रहे हैं। अगर क्विंटन डिकॉक नहीं खेलते हैं तो ये आपको फिर से टू डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगे। अदरवाइज क्विंटन डिकॉक खेलते हैं तो हो सकता है थोड़ा सा डिमोट हो जाए, बट ओवर तो कर रहे हैं ना, और अगर स्पिनी ट्रैक रहा तो ये अच्छे पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। रजा खेल नहीं रहे। काइल मेयर्स ये थोड़े से रिस्की पिक रहते हैं हमेशा, क्योंकि ये भी प्रॉपर हिट और मिस टाइप के प्लेयर है, और अगर स्लो विकेट रहा तो मैं इनको भी मिस करने का रिस्क ले सकता हूँ, क्योंकि ये स्पिन को बहुत अच्छा नहीं खेलते हैं, बहुत स्ट्रगल करते हैं स्पिन, खास करके ऑफ स्पिन और लेफ्ट आर्म स्पिन पे भी, ठीक है। अगर अगर बैटिंग विकेट रहा तो आप इनको लेके जा सकते हो। बॉलिंग बैकअप कभी देते हैं कभी नहीं देते हैं, अगर विकेट ले गए तो हो सकता है दो ओवर मिल जाए, ठीक है। तो प्रभ सिमरन सिंह जो कि थोड़े हिट और मिस टाइप के प्लेयर है, हो सकता है पावर प्ले में ये उनको फंसा ले अगर पावर प्ले में इनको गेंदबाजी मिले, इसलिए मैंने बॉलिंग बैकअप को देखते हुए लिया हुआ है, बट लास्ट मैच में तो बॉलिंग भी नहीं डाली थी। और अगर और अगर स्लो विकेट रहा तो मैं इनको मिस कर सकता हूँ। Then जो मैंने आपको बताया था ना यहाँ पे कि हम लोग क्विंटन डिकॉक और पूरन दोनों को कब लेके जा सकते हैं अगर दोनों खेलते हैं तो, या फिर आप लोग को यहाँ पर राजपक्षे और दीपक हुडा को लेना है तो इनको ही मिस करके आप ले सकते हैं, जहाँ पे आप तीन बैट्समैन लेना कंपलसरी है वैसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हैं तो, ठीक है, लेकिन सिचुएशन वाइज। उसके बाद मैंने मैट शॉट को लिया है। रीजन क्या है, अगर लिविंगस्टोन खेलेंगे इनकी जगह तो लिविंगस्टोन को लेंगे, अगर ये खेल रहे हैं, हालांकि ये भी हिट और मिस टाइप की प्लेयर है, बट इनके पास ना बॉलिंग बैकअप रहेगा, ऑफ स्पिनर है, सामने तीन लेफ्ट हैंडर है, अगर क्विंटन डिकॉक खेल गए तो चार हो जाएंगे, तब ये और अच्छे पिक रहेंगे। भले स्पिन कराते हैं लेकिन भले ये बैटिंग से उतना पॉइंट ना दे पाए, बट बॉलिंग से उम्मीद कर सकते हो। अगर स्पिन ही ट्रैक रहा तो तब ये मस्त पिक ग्रैंड लीग में कैप्टन भी बना सकते हो, समझ गए। तो इस तरीके से यूज़ करेंगे इनका। बाकी के गौतम वगैरह खेल नहीं रहे नीचे। बॉलिंग सेक्शन से रबाडा मस्ट पिक रहेंगे, चाहे कोई भी नहीं हो। मैंने अभी के लिए छोड़ने का रिस्क लिया है। आप अगर जैसे आप यहाँ पे नहीं लेना चाहते हो ना दीपक हुडा या राजपक्षे, अगर उनके हिसाब से कंडीशन नहीं बैठ रहा है तो आप लोग ना काइल मेयर्स की जगह पे यहाँ पे क्विंटन सॉरी कगिसो रबाडा को लेके जा सकते हो। अभी के लिए मैंने नहीं लिया है, लास्ट मैच जब ये खेले थे ना लखनऊ के अगेंस्ट तो इन्होंने चार विकेट लिया था, तो इनको हल्के में मत लेना। मैं भी नहीं ले रहा हूँ, बट अभी मेरी टीम में फिट नहीं बैठ पाए, लेकिन मैं खासकर इनको फर्स्ट गेंदबाजी में तो मिस नहीं करने वाला हूँ, मैं जरूर लेके जाऊँगा। अवेश खान की जगह पे ही शायद मुझे लेके जाना पड़े तो मैं लेके चले जा सकता हूँ। अवेश खान की टीम अगर फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करेगी तो मैं इनको लेके जाऊँगा, अदरवाइज सेकंड इनिंग में हो सकता है मैं छोड़ दूँ। और सेकंड इनिंग में जब इनकी टीम गेंदबाजी करेगी तो जो मैंने अभी आपको ऑप्शन बताया कि आप मेयर्स को छोड़ दीजिए और रबाडा को ले लो। अगर आप ये नहीं करना चाहते तो अवेश खान को छोड़ के रबाडा को ले सकते हो, ठीक है। मार्क वुड मस्ट पिक, कोई भी इनिंग हो कोई भी विकेट हो, विकेट टेकिंग बॉलर है, ये बहुत कम विकेट ले जाते हैं। अर्शदीप सिंह सेम थिंग, कोई भी इनिंग हो कोई भी विकेट हो, ये विकेट टेकिंग बहुत कम, विकेट टेकिंग नेचर के और विकेटलेस बहुत कम जाते हैं।
उसके बाद राहुल चहर, ये आपके लिए एक ट्रंप पिक का कार्ड हो सकते हैं इस मैच में। अगर इस स्लोइश नेचर का विकेट रहा, इनकी टीम कोई भी इनिंग में बॉलिंग करे, इनको आप लेके जा सकते हो। और अगर ऐसा हुआ तो मैं इनके ऊपर रिस्क लेके जा सकता हूँ इंस्टेड ऑफ रबाडा। रवि बिश्नोई को लिया हुआ है, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है और पंजाब की टीम में ना मोस्टली ऐसे बल्लेबाज है जो हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, तो मिडल ओवर्स में रवि बिश्नोई अच्छा कर सकते हैं। That's why मैंने इनको अपनी टीम में रखा, चाहे कोई भी इनिंग हो। उसके बाद नीचे अमित मिश्रा, ये एक ट्रंप पिक रहेंगे आपके लिए। अगर इनकी टीम, अगर स्लो इस नेचर रहा और इनकी टीम ने इनको प्लेइंग इलेवन में घोषित किया, आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। स्लो इस नेचर का विकेट है, सेकंड इनिंग में अगर इनकी टीम ने इनको इंपैक्ट प्लेयर की लिस्ट में घोषित किया है और ये सेकंड इनिंग में आने के चांसेस रख रहे हैं, तो भी आप इनके ऊपर रिस्क लेके जा सकते हो। ठीक है, एक्सपीरियंस है, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, मैचअप भी थोड़ा ठीक ठाक था, मैंने दिखाया था, तो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन इनको ट्राई करना है। बाकी नीचे उनादकट एक एवरेज ऑप्शन रहेंगे, एलिस खेल रहे, ब्राद भी एक एवरेज ऑप्शन रहेंगे, बाकी नीचे कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं।
देखो गाइस, जो अभी के लिए टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से। अभी ये फाइनल टीम नहीं है, इसमें चेंजेस हो सकते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। अगर लिविंगस्टोन खेलेंगे तो, क्विंटन डिकॉक खेलेंगे तो कैसे चेंजेस कर दें। बाकी कुणाल पांड्या का कब इंपॉर्टेंट रोल रहेगा मैंने आपको वीडियो में एक्सप्लेन किया, और जब इनका इंपॉर्टेंट रोल रहेगा ना तो आप इनको वीसी भी कर सकते हो। मैंने आपको वीडियो में समझाया, अभी समझाऊंगा तो और लंबा हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या है कि Sam Curran as a captain गया हूँ, वाइस कैप्टन मैंने राहुल को किया है। आपके पास धवन अदर गुड ऑप्शन है, थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो कुणाल पांड्या मैंने आपको सिचुएशन बताया उसी सिचुएशन में, अदरवाइज मार्क वुड जो कि विकेट टेकिंग बॉलर है, खास करके फर्स्ट बॉलिंग में इनको, ठीक है। तो ये कुछ अदर गुड ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के स्मॉल लीग के। ग्रैंड लीग में मैट शॉर्ट, क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर्स भी होंगे, लिविंगस्टोन नहीं खेलेंगे तो ये कुणाल पांड्या का आपका सिचुएशन बताया। रवि बिश्नोई, काइल मेयर्स, इन लोगों को अपनी टीम में ना ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। ट्रंप पिक के तौर पे दीपक हुडा सिचुएशन बताया, पी सिंह, बरार, अमित मिश्रा, अमित मिश्रा का आपको मैंने सिचुएशन बताया हुआ है, राहुल चहर, इन लोगों को ना ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, सॉरी ग्रैंड लीग में as a player trump pick के तौर पे यूज कर सकते हो, एज अ प्लेयर ही यूज करना है सिंपली, जैसे मैंने आपको सिचुएशन बताया है, ऐसा नहीं है कि कभी भी यूज कर लिया, जैसे मैंने आपको सिचुएशन बताया उसके अकॉर्डिंग। तो इनका यूज करते हुए ना और इनका यूज करते हुए आप लोग ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन बना सकते हो। ये जो टीम है ना ये स्मॉल लीग की टीम है, तीन चार मेंबर वाली टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना, उनचास रुपए वाली में जिसमें एक करोड़ होता है वो वाली टीम नहीं है ये। बाकी इसमें कब चेंजेस करने हैं हमें बॉलिंग सेक्शन में, कब ऑलराउंडर सेक्शन में, कब बैटिंग सेक्शन में, ये मैंने आपको सब चीज़ बताया है। तो पिच रिपोर्ट को देखते हुए, प्लेइंग इलेवन को देखते हुए, ठीक है, क्या प्लेइंग इलेवन अनाउंस किया है, इंपैक्ट प्लेयर की लिस्ट में कौन है, वो सब चीज़ को देखते हुए टीम में चेंजेस करने मैंने जैसे अकॉर्डिंगली आपको समझाया। और वो सब चीज़ की अपडेट आपको मिलेगी कहाँ कि पिच रिपोर्ट कैसा है प्लेइंग इलेवन के टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल पर डेडलाइन के लास्ट मिनट तक आपको अपडेट देता हूँ, जो आपको टीम बनाने में काफ़ी मदद करता है। तो टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है।
अब ये वाला टीम तो वो हो गया जिसमें हम दो बैट्समैन लेके जा सकते हैं। अब ये एक और टीम है जिसमें हमें तीन बैट्समैन कंपलसरी लेने होते हैं। तो इसमें मैंने क्या किया हुआ है, सिंपली काइल मेयर्स की जगह राजपक्षे को लिया हुआ है। आप दीपक हुड्डा को भी ले सकते हो इफ अगर उनकी बॉलिंग के चांसेस बढ़ते हैं, जैसे मैंने आपको वीडियो में सिचुएशन बताया, ठीक है। तो वो हम देखेंगे आफ्टर टॉस, टेलीग्राम पे सारी अपडेट देंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से जुड़ जाओ। होप करता हूँ आपने वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा, अगर सीखा है तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।